बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं का प्रश्नावली पाँच पॉइंट दो के विषय में बात करेंगे। पहला प्रश्न है हमारा, किसी शहर के युवा व्यक्तियों के एक समूह को यह जानने के लिए सर्वे किया गया कि वे किस प्रकार का संगीत पसंद करते हैं और इसको Pie Chart में दिखाया गया है। तो आपको इन प्रश्नों के उत्तर देखने, ये Pie Chart है। यहाँ पे मनोरंजक संगीत 40% लोग पसंद करते हैं, लोक संगीत 30%, शास्त्रीय संगीत 10% और उपशास्त्रीय संगीत 20% लोग पसंद करते हैं। प्रश्न है, यदि 20 व्यक्ति शास्त्रीय संगीत पसंद करते हैं तो कुल कितने युवा व्यक्तियों का सर्वे कराया गया? हमें यहाँ पे प्रश्न में कहीं पे नहीं लिखा हुआ कि कितने व्यक्तियों का सर्वे हुआ, लेकिन हमें Pie Chart दिया हुआ है कि लोग कैसे पसंद करते हैं। तो अब आप ये देखिए कि शास्त्रीय संगीत यहाँ पे कितने लोग पसंद करते हैं। शास्त्रीय संगीत यहाँ करते हैं 10% लोग, और 10% लोग 20 व्यक्ति के बराबर हैं, है ना। लिखा है ना कि 20 व्यक्ति अगर शास्त्रीय संगीत पसंद करते हैं, यानी 10% लोग आपके 20 के बराबर हैं। तो 10% किसके हुए? मान लो एक्स व्यक्तियों का सर्वे कराया गया तो एक्स का 10% 20 के बराबर हुआ, ये समीकरण बन गया। एक्स लोगों का सर्वे कराया गया तो एक्स का 10% 20 के बराबर हुआ। तो इसको हम कैसे करते हैं, माना व्यक्तियों की संख्या है एक्स, तो हम लिखेंगे एक्स का 10% 20 व्यक्ति, एक्स का एक्स लिख देंगे, का के लिए गुना का निशान आ जाएगा और 10% प्रतिशत का निशान हटाते हैं तो 10/100 आ जाता है। तो ये 10/100 आपका आ गया 20 के बराबर। ठीक है, पहली चीज़ क्लियर हुई आपको। अब इसको समीकरण को कैसे हल करेंगे हम, इस तरीके से हल करेंगे कि आप x को यहीं रखोगे 20, ये जो 100 है ये ऊपर चला जाएगा और जो 10 है वो नीचे आ जाएगा, क्योंकि हमने समीकरण में पढ़ा है कि भाग गुना हो जाता है, गुना भाग हो जाता है। 0 से 0 काट जो, 2 को 100 से गुना करो 200, सो 200 व्यक्ति यहाँ पर जिन पे सर्वे किया गया और 200 का 10% हो गया 20 व्यक्ति। ठीक है, दूसरा प्रश्न है किस प्रकार का संगीत सबसे अधिक व्यक्तियों द्वारा पसंद किया गया? तो मनोरंजक संगीत सबसे अधिक पसंद किया गया। तीसरा प्रश्न है यदि कोई कंपनी 1000 सीडी बनाए तो कितनी सीडी बनाएगी? तो आप हर एक का प्रतिशत निकाल दीजिए, 1000 सीडी का 10% निकालिए। ठीक है, तो 1000 का 10% कैसे होगा, 1000 का 10% ऐसे निकला। ठीक है, तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गए, 10 गुना 10 हुआ 100 सीडी। इसी तरह 40% में हम क्या कर देंगे, 40% में हम गुना चालीस बटा सौ कर देंगे। जब हमें चालीस बटा मनोरंजक संगीत का निकालना हो तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गई, तो 40 गुना 10 हो जाएगा 400। इस प्रकार से आपके और प्रश्नों के उत्तर आ जाएंगे। ठीक है, ये हमारे पास आ गया। तो आप देख सकते हो कि हमें प्रतिशत निकालना कितना आसान है, 10%, 40%, 20%, ये आप सभी निकाल सकते हो। 10 से गुना करके दस बटा सौ, बीस प्रतिशत के लिए बीस बटा सौ से गुना किया, चालीस प्रतिशत के लिए चालीस बटा सौ से और तीस प्रतिशत के लिए तीस बटा सौ से, तो 100, 200, 400, 300 आ गया। अगला प्रश्न है हमारे पास, एक व्यक्ति के एक समूह से तीन ऋतुओं, वर्षा, सर्दी और गर्मी में से अपनी पसंद ऋतु के लिए मतदान करने को कहा गया। ठीक है, ये बोला गया कि आप मतदान कीजिए। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि किस ऋतु को सबसे अधिक मत मिले। आइए हम पढ़ते हैं आंकड़ों में हमें क्या दिया गया है। आंकड़ों में दिया गया है कि ग्रीष्म ऋतु 90 लोगों ने पसंद की, वर्षा ऋतु 120 लोगों ने पसंद की, शीत ऋतु 150 लोगों ने पसंद की। ठीक है, किस ऋतु को सबसे अधिक मत मिले? तो यहाँ पे उत्तर आ जाएगा शीत ऋतु को सबसे अधिक मत मिले, ये आंसर आ जाएगा। प्रत्येक त्रिज्यीय खंड को केंद्रीय कोण ज्ञात कीजिए। अब ये आपको समझना है कि त्रिज्यीय खंड का केंद्रीय कोण कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमें केंद्रीय कोण निकालना सीखना है। तो यहाँ पे कोई त्रिज्यीय खंड दिख रहा है? यहाँ पे दिख नहीं रहा, पर मैं आपको बताती हूँ कि केंद्रीय कोण हम किस तरीके से निकालते हैं। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर केंद्रीय कोण निकालने के लिए फॉर्मूला मैं चाहूँगी आप सब बच्चे सीखें कि केंद्रीय कोण किस प्रकार से निकाला जाता है। ये कक्षा आठवीं में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, Pie Chart निकालना ना। केंद्रीय कोण कैसे निकालते हो? जैसे ग्रीष्म ऋतु का आपका है नब्बे, तो नब्बे बटा कुल टोटल कर देते हो। इन सब का टोटल कितना है आप देखो, पाँच और दो सात और नौ सोलह, तीन सौ साठ है। तो नब्बे बटा कुल लिखते हैं, ठीक है, और गुना तीन सौ साठ करते हैं। ये तीन सौ साठ एक वृत्त का एंगल, वृत्त का सारा कोण कितना होता है तीन सौ साठ। तो अब तीन सौ साठ से तीन सौ साठ कट जाएगा, आ जाएगा नब्बे। तो ये तीन सौ साठ कुल है। इस तरीके से आपका नब्बे निकला। अब आप निकालिए वर्षा ऋतु। वर्षा ऋतु थी 120, कुल हुआ 360 गुना 360, ये कट गया 120 आ गया। शीत ऋतु में 150, 360 बचा 360, 150 आ गया। अब इसको हम Pie Chart में कैसे दिखाएंगे? आप एक वृत्त बनाइए, पहले आप लेके, पहला आपका नब्बे आया था, ये आपका आया था शीत ऋतु का, ये आप नब्बे दिखा दीजिए और यहाँ पे आप लिख दीजिए शीत ऋतु, जैसे ये नब्बे लिखा हुआ हरे रंग से दिखाया गया। फिर वर्षा ऋतु पे 120 दिखाना, यहाँ डी रखिए और 120 देखिए आपका कहाँ आएगा। जैसे ये नब्बे आ रहा है, मान लो ये 120 आ गया, तो आप यहाँ पे लिख दीजिए 120 डिग्री, डी से नाप के बनाएंगे और यहाँ पे लिख दीजिए वर्षा ऋतु। शीत ऋतु आपका 150 है, जो बच जाएगा 150 होगा, ये नब्बे है। और यहाँ पे लिख दीजिए ये वर्षा ऋतु है, ये शीत ऋतु है। ठीक है, इस प्रकार से हमने इसको Pie Chart में प्रदर्शन किया। लेकिन ये हमारे कोण कैसे मिले? जब हमने इसका, हमने केंद्रीय कोण निकाला, ये 120, 150, 90 जो निकले हैं, ये केंद्रीय कोण आपने निकाले, ये आपको सीखना होगा। अब एक और प्रश्न करते हैं, ये आपको समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से करा गया है। केंद्रीय कोण आप पुनः सीख जाओगे। जैसे यहाँ पर है, निम्नलिखित सूचना को दर्शाने वाला एक Pie Chart खींचिए, Pie Chart बनाना है आपको। ये सारणी दिखाई गई कि नीला रंग 18 लोगों की पसंद है, हरा रंग 9 लोगों की पसंद है, लाल रंग 6 लोग पसंद करते हैं, पीला 3 लोग करते हैं, तो कुल लोग हो गए 36। अब हमें यहाँ पे Pie Chart बनाना है। तो अब यहाँ पे देखिए, पहले तो आप रंग का कॉलम बना दोगे और व्यक्तियों की संख्या का कॉलम, ये दो कॉलम तो आपके इस दो कॉलम के बराबर है। ठीक है, अब संपूर्ण का भाग करना है, इसमें क्या करते हो, अट्ठारह बटा छत्तीस, ये छत्तीस कहाँ से आया, ये कुल, सभी संख्याओं को यहाँ छत्तीस से भाग कर दोगे, फिर इसको हल करोगे। अठारह दूनी छत्तीस, एक बटा दो आ गया, एक बटा चार आ गया, छः छः छत्तीस, ये काट दिया, तीन का पहाड़ा बारह तक गया, दो चौक छत्तीस, इस तरीके से आपने काट के इसको सरल कर दिया। ठीक है, तीसरा कॉलम समझ में आ गया, संपूर्ण का भाग कैसे करते हैं। उसके बाद केंद्रीय कोण निकालना, यही सबसे आपका इंपॉर्टेंट है, केंद्रीय कोण कैसे निकालते हैं। ये जो उत्तर आए संपूर्ण का भाग, इसको 360 से गुना करना है। केंद्रीय कोण के लिए हमेशा 360 से गुना करना होगा। तो अब आप इसको काट दीजिए, दो का पहाड़ा यहाँ पे 18 पे गया तो 180 आया, या चार नेम छत्तीस तो नब्बे आया, छः छः छत्तीस साठ आया, बारह तिया छत्तीस तीस डिग्री आया। ठीक है, अब हमको इसे Pie Chart पे दिखाना है। ये नोट कर लिया, नीला रंग कितना, हरा रंग कितना, लाल रंग कितना। आप चाहे तो इसी रंगों के साथ दिखाइए या कॉन्ट्रास्ट में दिखाइए, ये हम यहाँ पर इसको दिखा रहे हैं Pie Chart पे। तो ये हमने इस तरीके से Pie Chart पे दिखा दिया कि ये हमने दिखाया कि नीला रंग 180 डिग्री है, ये जो पूरा ऐसे दिखाया गया है, नीले रंग से नहीं दिखाया, हरे रंग से दिखाया, पर ये पूरा जो तुम्हारा सर्कल का जो इतना हिस्सा है ये सारा का सारा 180 डिग्री होता है। ठीक है, ये नीला रंग है। उसके बाद जो जितना हिस्सा बचा 180 है, उसमें से 90 तो हो गया तुम्हारा हरा रंग, ये 90। अब ये जो बाकी 90 बचा ये तुम्हारा हो गया है 60 और 30 करके। ठीक है, 60 और 30 करके लाल रंग और पीले रंग में डिवाइड हो गया, तो पूरा 360 डिग्री हो गया ये आपका। इस तरीके से आपका Pie Chart बनता है। ठीक है, तो जब ये क्वेश्चन पेपर में आता है बच्चों, दो मार्क्स तो आपके टेबल के होते हैं और दो मार्क्स Pie Chart के होते हैं। जो पर आपने केंद्रीय कोण निकालने का जो आपने करा है इस पर टू मार्क्स मिलते हैं और दो मार्क्स इस पे बनते हैं अगर साफ सुथरा अच्छा सा बनाया गया हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार। यहाँ पर आपको विषय दिए गणित, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, ये कुछ सब्जेक्ट दिए, इनके केंद्रीय कोण दिए। अब यहाँ पे कुछ प्रश्न होंगे, यहाँ पे हम देखते हैं क्या प्रश्न है। देखिए ये प्रश्न है कि एक Pie Chart में व्यक्ति को ऐसे ऐसे अंक मिले हैं, जैसे ये आपको Pie Chart दिया गया है, यहाँ पे ये Pie Chart दिया गया है। अब आपको पूछा गया किस विषय में इस विद्यार्थी ने 105 अंक मिले, 105 किस में मिले। यहाँ पे केंद्रीय कोण आपको दे रखा है, सबका केंद्रीय कोण गिवन है और ये सब्जेक्ट गिवन है कि कौन से सब्जेक्ट में कितना केंद्रीय कोण है। और ये लिखा है कि कुल अंक 540 थे, बच्चों के प्राप्त कुल अंक 540 थे, कुल अंक हमारे पास है। तो अब हमें केंद्रीय कोण से अंक प्राप्त करने हैं, तो इसको किस प्रकार करेंगे बच्चों, इसको इस तरीके से करेंगे। देखो आप ये देखिए, जैसे कि जब आपने पहले केंद्रीय कोण निकाला था तो कैसे निकाला था, देखो आपका केंद्रीय, मान लो ये जो नब्बे था नहीं, कैसे निकला था कि हमारे पास कुछ एक अंक था गणित का, उसको हमने कुल से भाग किया, ये कुल था तुम्हारा 540 अंक थे यहाँ पे, और उसको फिर 360 से गुना किया, तब आपका केंद्रीय कोण 90 निकला था ये, है ना। तो इस x का मान निकालना हो तो क्या करना पड़ेगा, 540 ऊपर चला जाएगा, 90 इंटू पाँच सौ चालीस।
और ये तीन सौ साठ नीचे आ जाएगा, ऐसे होगा। एक्स ये 540 ऊपर जो डिवाइड हो रहा है वो ऊपर, जो गुना हो रहा है वो नीचे आ जाएगा। इस प्रकार से आप इस प्रश्नों को करोगे। तो अब जब ये प्रश्न आपका सारा इस तरीके से बदल गया, केंद्रीय कोण से नंबर निकालना है तो 540 ऊपर जाएगा, 360 नीचे आएगा। इस तरीके से हमने ये सारे करे, पैंसठ को 360 यानी 540 से गुना और 360 से भाग। और जब आप इसको हल करोगे, यहाँ पे 18 के पहाड़े से कर सकते हो, अठारह तिया चौवन, अठारह दूनी छत्तीस, ठीक है। और इस तरीके से आप इनको प्रश्नों को इनको सरल करोगे, सबको सरल कर लीजिए और उत्तर निकाल लीजिए, ठीक है। तो ये हम समझते हैं कि आप इसको आराम से कर पाओगे, ठीक है। ज़ीरो से ज़ीरो कटा है, देखो ये ज़ीरो से ज़ीरो काट दिया, जैसे नब्बे बटा तीन सौ साठ है तो ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, नौ चौक छत्तीस ये हुआ, यहाँ पे पाँच सौ चालीस है, पाँच सौ चालीस को चार से भाग करोगे एक सौ पैंतीस आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पर ये करोगे, यहाँ पे ज़ीरो से ज़ीरो काट दिया और सरल काट दिया। इस तरीके से आप सारे प्रश्नों को सरल कर दोगे। अब हम देखते हैं कि 105 अंक इनको कहाँ मिले। 105 अंक मिले हैं यहाँ हिंदी में, हिंदी में 105 अंक प्राप्त करें बच्चे ने। गणित में पहले अंक कितने मिले थे? गणित में उसको पहले अंक मिले थे 135 और हिंदी में अंक मिले 105। तो दोनों का अंतर कितना है? दोनों को माइनस कर दो, 30 अंक आ जाएंगे, ठीक है। अब आगे प्रश्न है कि सामाजिक ज्ञान में कितने अंक प्राप्त करें और गणित में प्राप्त अंकों का जोड़ कितना है। सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त अंक हैं, सामाजिक में 97.5 है, 135 है, इन दोनों को जोड़ दो। तो इसको जोड़ते कैसे बच्चों? कुछ बच्चों को जोड़ने में गड़बड़ होती है, इसको आप ऐसे जोड़ोगे, यूँ जोड़ोगे, दशमलव के नीचे दशमलव, पाँच आ गया, नौ और पाँच बारह ऐसे, और ये तेरह और ये इस तरह से आया दो सौ बत्तीस पॉइंट पाँच। विज्ञान और हिंदी इसको आप आराम से जोड़ पाओगे 225। तो आपने देखा सामाजिक विज्ञान और गणित में अंकों का जोड़ 232 है, यहाँ 225 है, तो 232 ज़्यादा है। और कितना ज़्यादा है इसको माइनस कर दोगे, 232.5 में से कितना ज़्यादा है, तो आप इसमें से 225 माइनस करोगे, तो देखो माइनस ऐसे करेंगे, पाँच में से गया पाँच, बारह में से पाँच गए सात, सात दशमलव पाँच, और ये रह जाएगा दो, तो सात दशमलव अंक ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि यहाँ पर है कि एक प्रश्न पाँच है, छात्रावास में बच्चों की भाषाएं, विभिन्न भाषा बोलने वाले विद्यार्थियों की संख्या दी गई है कि हिंदी, अंग्रेजी, मराठी, तमिल, बंगाली और इन सब का योग दिया बहत्तर, ठीक है। इसका Pie Chart बनाना है आपको। तो ये हमने देखा, पहले हम इसका दो नंबर का टेबल तैयार कर लेते हैं जिसमें टू अंक आपको मिलेंगे। केंद्रीय कोण आपको निकालना होता है वो हम करते हैं। तो हिंदी हमने भाषाएं नोट कर ली, भाषा का कॉलम बना लिया, विद्यार्थियों की संख्या दोनों प्रश्न में ही दिए थे, ये बना लिया, नीचे योग लिख लिया। अब संपूर्ण का भाग कैसे करते हैं, इसको हम कुल से भाग कर देते हैं, यानी चालीस बटा बहत्तर, ठीक है, इसको भी बटा बहत्तर, इसको भी बटा बहत्तर, ये भी सात बटा बहत्तर, चार बटा बहत्तर, ठीक है। ये आपने निकाल दिया संपूर्ण का भाग, इसको हल कर दिया। तो ये बहुत छोटे छोटे पहाड़े आराम से हल हो जाते हैं, है ना। बारह का पहाड़ा बारह छिक बहत्तर, ये ठीक है, ये चार के पहाड़े से हम काट रहे हैं, आठ के पहाड़े से कटा हुआ है ये, आठ पंजे चालीस, आठ ने बहत्तर, इस तरीके से कटता जाएगा। फिर केंद्रीय कोण निकालने के लिए जो भी ये उत्तर आए इसको 360 से गुना कर दो, ठीक है। अब इसको काट दो, नौ चौक जैसे ये आया तुम्हारा पाँच बटा नौ गुना तीन सौ साठ, तो चार पे चला गया, नौ चौक छत्तीस, चालीस, पाँच गुना चालीस हुआ दो सौ, पाँच को चार से गुना किया बीस और एक ज़ीरो और लगा दी, ठीक है। इसी प्रकार से ये छः छः छत्तीस, फिर आठ का पहाड़ा गया, आठ चौक बत्तीस, फिर क्या हुआ नीचे कितना आ गया चालीस, तो आठ पंजे चालीस। इस प्रकार से कक्षा आठवीं के सब बच्चे आराम से सरल कर पाएंगे। दो अंक यहाँ हो गए। अब जब ये सारे उत्तर आ गए, इसको आपको Pie Chart में करके दिखाना है, ठीक है। तो Pie Chart हमारा इस प्रकार से बनेगा, ये आपका Pie Chart है। जितना जितना जिसका कोण बन गया ना, आप उतने ही कोण का ये कर दीजिए। जैसे आप दिखा रहे दो सौ है हिंदी का, दो सौ है हिंदी का। जैसे अब आप सर्कल लोगे एक सौ अस्सी तो इतना ही होता है, ये एक सौ अस्सी होता है, इसमें बीस डिग्री और जोड़ोगे तब आपका दो सौ बनेगा, ये ऐसे दो सौ बनेगा। जब आप इसको डी से नापोगे ये आपका दो सौ डिग्री हो गया, ये आपका हो गया हिंदी का। उसके बाद अंग्रेज़ी साठ डिग्री हुई, ठीक है। तो ये आपका बीस तो यहीं चला गया और साठ यहाँ पे कर देंगे, बीस और साठ अस्सी, ये आपका ऐसे हो गया, ठीक है। फिर बाकी पैंतालीस, पैंतीस और बीस ये आप आपस में बांट सकते हो। इस तरीके से ये आपके Pie Chart बन जाएंगे। इसको आप दिखा देंगे और ये Pie Chart हुआ। इस एक्सरसाइज को बच्चों अपनी कॉपीज़ में करो, Pie Chart बनाने की कोशिश करो, ठीक है। ये आप डी की सहायता से अगर कोण बनाने आते हैं तो Pie Chart बनाने में दिक्कत नहीं आएगा। जिनको डी की सहायता से डी रीडिंग नहीं करनी आती ना कि डी में कैसे हम कोण शुरू करें, आप जब भी किसी कोण की शुरुआत करते हो बच्चों तो यहाँ पे ज़ीरो डिग्री से शुरुआत किया करो। जहाँ पे ज़ीरो, अगर लाइन तुम्हारी इस दिशा में बढ़ रही है तो ज़ीरो से जो शुरू हो वो देखो, दस, बीस, तीस, साठ ऐसे बढ़ते हुए में देखा करो। एक सौ अस्सी वाली रीडिंग को मत देखा करो। जहाँ से भी लाइन आपकी जिस तरफ भी कोण हो रहा है, कोण जिस तरफ में हो रहा है तो ज़ीरो से शुरू होना चाहिए। अगर कोण आप इस तरफ में ले रहे हो तो ये भी ज़ीरो से शुरू होगा। ये देखना होता है कि कोण कैसे बढ़ रहा है, है ना। तो आप इस काम को करिए एंड इसकी पिक्स अपनी टीचर्स को सेंड कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फाइव पॉइंट थ्री को डिस्कस करेंगे, ठीक है। That's all for the day, thank you.